सुनथन वार्ता छत्तीसगढ़ी लोक कला के यात्रा, जेकर वार्ताकार हे देविका परमार।
आकाशवाणी के जम्मो श्रोतागण ला देविका परमार के जय जोहार। संगवारी हो, का तुमन जानत हो कि लोक कला ह लोक जीवन के झांकी होथे? त चलो आज हमन ह छत्तीसगढ़ी लोक कला के यात्रा के बारे म विस्तार ले चर्चा करथन। जैसे कि मेहा पहिली बताए हों संगवारी हो कि लोक कला ह हमर लोक जीवन के झांकी ताय। क्षेत्र विशेष के रहवइया जाति विशेष के लोगन मन ह अपन सुख दुख ला कतकोन किसम ले परगट करथे। एला लोक कला मंच मन के माध्यम ले आसानी ले देखे अउ सुने घलो जा सकथे। लोक कला मंच के आज तक के सफ़र ह तो बहुतेच दिलचस्प अउ प्रेरणादायक हे। आज लोक कला के रंग रूप ह बदलत हे। नवा नवा लोगन मन ह नवा नवा प्रयोग ला घलो करत हे। तभो हमर छत्तीसगढ़ के असल सपूत जउन मन चाहे गम्मत हो, संगीत हो, सबो जगह अपन कला के माध्यम ला दुनों क्षेत्र ला नई ऊंचाई देस हवे। दुरुग के तीर बघेरा के विद्वान दाऊ रामचंद्र देशमुख ह लोक कला मंच के दयनीय हाल ला देख के ओकर विकास खातिर चंदैनी गोंदा नाव के पहिली सफर सांस्कृतिक लोक कला मंच के गठन ला करे रहिस। एमा ओहा अंचल के जाने माने संगीत, अभिनय रत्न अउ नाचा के कलाकार मन ला घलो सकेले रिहिस। खुमान साव, महेश यादव, केदार यादव, किस्मत बाई देवार, साधना यादव, लक्ष्मण मस्तुरिहा, भैयालाल हेड़ाऊ जैसे कतकोन दिग्गज मन के मेहनत अउ कला साधना से दाऊ जी के सपना चंदैनी गोंदा ह साकार होइस हे। संस्था के उद्घाटन प्रदर्शन के समय विद्याचरण शुक्ल आए रहिस हे। चंदैनी गोंदा ला छत्तीसगढ़ म भरपूर प्यार मिलिस हे। उही समय मतवारी गांव के रहवइया अउ भटभेरा साज के प्रमुख अपन समय के एकलौता कला साधक कलाकार दाऊ महासिंह चंद्राकर ह बड़े बड़े लोक कला मंच के सपना देखिस हे। ओ समय राजनांदगांव के आर्केस्ट्रा ले केदार यादव, साधना यादव, भैयालाल हेड़ाऊ, खुमान साव मन आए रहिन, जउन मन ह लोक कला मंच के नवा नवा प्रयोग ला करिस हवय अउ हमर लोक कला म परान घलो फूकिन हवय।
नवा नवा प्रयोग के माध्यम से दाऊ महासिंह चंद्राकर केदार भैया करा सोनहा बिहान के संगीतकार के प्रस्ताव ल घलो रखे रहिस हे, जेन ला अपन परिकल्पना ले स्वतंत्र रूप ले साकार करे खातिर केदार भैया ह सोनहा बिहान के संगीतकार घलो बन गिस हे। एक ले सेक गीत छत्तीसगढ़ के जाने माने कवि साहित्यकार के रचना जैसे कि पवन दीवान, रविशंकर शुक्ल, दाऊ मुरली चंद्राकर के सुघ्घर मनमोहक गीत ला केदार भैया ह अपन सुंदर अउ मनमोहक संगीत ले सजाए रहिस हे। लोक कला अउ लोक संगीत के विकास यात्रा म ए सबो कलाकार मन के बहुतेच योगदान रिहिस हे। दाऊ रामचंद्र देशमुख अउ दाऊ महासिंह चंद्राकर के योगदान ला तो कभू नइ भुलाए जा सके। फेर ए दुनों म थोड़किन फरक घलो रहिस हे। दाऊ रामचंद्र देशमुख ह अब्बड़ पढ़े लिखे कला समीक्षक रिहिस हे, जेहा लोक कला मंच के स्थिति ला सजाए संवारे अउ बनाए बर चंदैनी गोंदा ला गठित करिस हे, जबकि दाऊ महासिंह चंद्राकर ह खुदे नाचा के कलाकार रिहिस हे। संगीत अभिनय के हर क्षेत्र म ओकर पकड़ रिहिस हे। ओह तो खुदे नाच गा के कलाकार मन ला सिखोवय। चंदो चंदैनी गोंदा, सोनहा बिहान, नवा बिहान के संगीत ह आजो लोगन मन के सुरता म बसे हवय। धन्य हे अइसन कलाकार जेमन ह लोक संगीत अउ लोक कला म नवा परान फूकिन हे। ए तो होइस एक बात संगवारी हो अउ दूसर बात ए हवय कि हमर छत्तीसगढ़ के लोक कला म चित्रकला के घलो अब्बड़ महत्व हावय। काबर कि छत्तीसगढ़ के लोक जीवन म चित्रकला के अब्बड़ महत्तम हवय। मनखे ह अपन मन के भाव ला पढ़ लिख अउ बोल के आने आने भाव ले चित्र के रूप म खींच के उतारथे। चित्र बर कोनो भाखा के जरूरत नइ रहय, ओह तो चुप होके घलो सबो ला कही देथे। जेमा मनखे के परेम, पीरा, उछाह, संदेश, मनौतू, टोटका, सजावट संग आने आने के भाव घलो छिपे रहिथे।
आने आने रंग ले बने ए चित्र मन ह हमर मन के भाव ला उघारे बर एक ठन कुची आय। ओकर बिना हमर लोक जीवन के कल्पना नइ करे जा सके। आदिम जुग ला पथरा म खोदे के समय अउ जग के संदेश ला ओमा पिरोए गे हवय। सिंघनपुर, काबरा, जोगीमारा, चितवा, डोंगरी म एकर परमान घलो हवय। कला ह अविकसित होए के बाद घलो एक ठन ठीहा बन गे हे। राजा परजा के बीच भाव, संदेश, देवधामी, काम कला, टोना टोटका जइसन कतकोन चित्र मन ह मनखे के गुफा ले महल के सभ्यता म आए के परमान ताय, जेमा उकर जिनगी के भाव के संगे संग विकास के कहानी घलो हवय। छत्तीसगढ़ के लोक जीवन म बनाए ठउर के हिसाब ले एला हमन ह तीन भाग म बांट सकथन। पर्दा माने दीवार में बने चित्र, भुइयां में बने चित्र अउ देह म बने चित्र। डोंगरी घाट म बने चित्र रतनपुर, राजिम, भोरमदेव अउ कतकोन मंदिर म खुदाए चित्र, आदिवासी मन के घर म सजे बार खींचे आड़ा तिरछा लकीर, पेड़, धरती, सूरज, चंदा, शंख, चक्कर, नंदी, गरुड़, काम कला के चाप जेमा प्रमुख हे देवारी म राउत मन के खींचे पुतरा मन जेन ह टोटका बर खींचे जाथे अउ हाथा घलो एमा शामिल होथे। भुइयां म तो चित्रकला के कतकोन रूप हवय जेमा पितर पाख, बिहाव, सवनाही, जनम मरम मरण म आड़े तिरछा खींचे खड़ी लकीर, चौक पुरई, रंगोली, गोवर्धन पूजा के खुर बहार प्रमुख हवय। चित्र बनाए बर घेरुल, पड़री, पिउरी छुही, करिया माटी, कोयला, राख, गोबर, पाना पतई, फूल के रंग ला घलो प्रयोग में ले जाथे। मनखे समाज ह सुंदराए बर घलो चित्र के प्रयोग ला करथे। माहुर, मेहंदी, काजर के संगे संग लोक जीवन म गोदना के घलो बड़ महत्तम हवय। ओला देह के संग जवइया सिंगार माने जाथे। सुआरी दाई बहिनी मन के देह म गोदना के परथा हवय। गोदना माने सूजी के नोक म नोक ला काजर म गाड़ के चित्रकारी करई। एमा देवार जाति के माई लोगिन मन ह कुशल रहिन हे ए चित्रकला म। आजकल तो ओहा टैटू किथे तइसने ह ओकर जगह ला लेवत हवय।
प्रोफेसर सरस्वती ह कहिथे, लोक कला ह जन समुदाय के जिनगी म जब्बर कला हवय, जेकर जर ह भुइयां में घलो मजबूत हवय। कतकोन तकलीफ, दुख पीरा सहे अउ बदलाव के बाद घलो हमर लोक कला ह अंगद के पाँव कस जमे हवय। एहा बाढ़त हे अउ सुग्घर होवत जात हे। ओमा नवापन तो आवत हे, फेर ओहा नंदावत नइ हे। गांव ह मेड़वार बनके ओकर सिरजन खातिर जुटे हवय। लोक कला बनाए बर आदिम काल ह सुरुज बनके रद्दा घलो देखोथे। एमा परेम के भाव रहिथे। मनखे के धरती के संग जीव जिनावर बर परेम के संगे संग दया, साहस, धरम के मरम घलो होथे। एहा मन के भाव ला उघार के कोंदा ला घलो बोलइया बना देथे। अउ एहा सिरिफ हमर गांव गुड़ी तक के नो हरे, बल्कि जम्मो मनखे के संस्कृति के मरजाद आय। अइसे तो हमर छत्तीसगढ़ ह अपन सांस्कृतिक विरासत म समृद्ध हावे संगवारी हो। छत्तीसगढ़ म एक ठन अब्बड़ अद्वितीय अउ जीवंत संस्कृति हे। इही क्षेत्र म पैंतीस ले ज़्यादा बड़े अउ छोटे आने आने रंग ले भरपूर जनजाति मन ह घलो फैले हावे। उकरे लयबद्ध लोक संगीत, नाच अउ नाटक देखे खातिर एक आनंददायक अनुभव हमन करथन, जेन ह हमर छत्तीसगढ़ के संस्कृति म अंतर्दृष्टि घलो देथे। छत्तीसगढ़ के शिल्प कला म परंपरा अउ आस्था के अद्भुत समन्वय घलो विराजमान हे। इहाँ के पारंपरिक शिल्प कला म धातु, काष्ठ, बांस, अर्चना अउ अलंकरण के विशेष रूप ले लोकप्रिय हवय। त ए तो होइस संगी हो हमर लोक संस्कृति अउ लोक जव-, जीवन के संबंध म गोठ बात। मैं आशा करत हूँ संगवारी हो कि आप मन ला ए प्रोग्राम ह जरूर पसंद आही। कैसे लगिसे लिख के जरूर बताहू। जय जोहार संगवारी हो।
अभी हमन हा देविका परमार ले सुनेन वार्ता छत्तीसगढ़ी लोक कला के यात्रा। फिर संगी हो अब मैं ह आप मन ला सुनाने वाला हूँ एक ठन कहनी। त कुछ बेरा पहली के बात हरे संगी हो, एक झन धोबी रहिस हे, ओहा अपन कपड़ा के लत्था ला लाए लेगे बर एक ठन गधा पाले रिहिस अउ दूध बर कही के एक ठन छेरी पाले रिहिस।
गधा ला ओकर काम के हिसाब से एक कन ज्यादा खाना मिल जाए अउ छेरी ला कम खाना मिले। त इही बात बर छेरी हा गधा ले बैर करे लागिस अउ एक दिन गधा ला मार खवाहूं कहिके ओकर तीर म जाके कहिथे, भाई तेहा रोज दिन बिकट काम करत रथस, तोला थकासी नी लागे? काली ना तेहा बीमार होए के नाटक करबे अउ काम बूता म झन जाबे। गधा ह मान जथे। त छेरी ह सोचथे काली ये गधा ला बहुत मार मिलही अउ एला दाना पानी खाए बर घलो नी मिले अउ मने मन मुस्कात रथे। फिर बिहान दिन धोबी ह गधा ला बीमार जान के बैद कर लेगथे अउ बैद ह कथे ए गधा के बीमारी बर एला छेरी के दिल के काढ़ा पिलाए बर लागही। तहन घर जाए के बाद धोबी ह छेरी ला मार देथे अउ ओकर दिल के काढ़ा बना के गधा ला पिया देथे। त ए कहानी ले हमन ला सीखे बर मिलथे, जैसे हमन करम करबो तैसे फल ला भोगबो। ए कहानी म छेरी ह गधा ला मार खवाए के बारे म सोचथे अउ आखिरी म उही ह अपन जान गंवा डारथे। त संगी हो, ए ह रिहिस हमर आज के हाना के ताना बाना, जैसे करनी वैसे पर भरनी। फिर अब चलो सुनथन ये गीत ला।
रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी। रायपुर ले छुटते गाड़ी रे संगी, रायपुर ले छुटते गाड़ी रे संगी, नांदगांव बर लाइट बुक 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 बुक। रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी। जाना है मोला भोपाल रे, मैं कैसे, मैं कैसे टिकट कटा। जाना है मोला भोपाल रे, मैं कैसे, मैं कैसे टिकट कटा। बड़े बड़े बैठे साहब रे, मैं कैसे, मैं कैसे कोला बता। बड़े बड़े बैठे साहब रे, मैं कैसे, मैं कैसे कोला बता। गाँव के रवैया मैं सिधुअर संगी, गांव के रवैया में सीधवार संगी, जीवा करते धुक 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 धुक। रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी। रायपुर ले छुटते गाड़ी रे संगी, रायपुर ले छुटते गाड़ी रे संगी, नांदगांव बर लाइट भुक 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 भुक। रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी छुक छुक रेलगाड़ी।
धुरवा राम दुखिया बाई और संगवारी मन के आवाज में अभी हमन सुनत रहन गीत रेलगाड़ी। फिर अब संगी हो आप मन हा कापी पेन धर के तैयार हो जाओ भाई, काबर के अब बारी है हमर क्रम प्रश्नोत्तरी के। त चलो सबले पहले जान लेथन प्रश्नोत्तरी क्रम 356 के सही उत्तर मन हा, जेमे पहला प्रश्न रिहिस, हमर देश में लाल बाल और पाल के नाव ले प्रसिद्ध देशभक्त मन के पूरा नाव बताओ, जेकर उत्तर है लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल। इही क्रम में दूसरा प्रश्न रिहिस, 28 मार्च 1931 में भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह के संग ओकर अउ कौन कौन संगवारी मन ला फांसी के सजा दे गे रिहिस, अउ एकर उत्तर है राजगुरु अउ सुखदेव। हमर तीसरा प्रश्न रिहिस, हमर देश के तिरंगा झंडा के बीच में बने गोल चक्र ला कहाँ ले ले गे हाबे, अउ एकर उत्तर है सारनाथ के स्तंभ ले। चौथा प्रश्न रिहिस, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, ए गीत हा कौन फिल्म के हरे, जेकर उत्तर है उपकार। अउ एक क्रम में आखिरी सवाल रिहिस, 15 अगस्त 2023 में हमार आज़ादी के कतेक बछर पूरा होवत हे, जेकर उत्तर है 76 बछर, जेमे 5 सही जवाब के 7 पत्र और 4 सही जवाब के 16 ठन पत्र मन ह मिले हे। फिर 1 2 3 सही जवाब वाला एको ठन पत्र हमन ला नहीं मिलिस। अब चलो जान लेथन सही जवाब पठोइया संगवारी मन के नाम ला, जेमे 5 सही जवाब भेजैया है दुर्ग ले मास्टर अर्नव और वनिष्का साहू, ग्राम मही दही बेमेतरा ले विभू विसु और हेमलता साहू, देवरी भाटापारा ले युवान तन्नू नंदनी उमेश मानसी और अमर रजक, परसा टोला अंबागढ़ चौकी ले खुमेंद्र तुषारनी कामेश अनिरुद्ध साकेत पायल गरिमा काजल मेघा और वर्षा मसिया, तुकाऊपाली छतवन बलौदा बाजार ले निहारिका पंकज गुड़िया मन्नू जया और रिया सूर्यवंशी, सलोनी घुमका राजनांदगांव ले वेदांत वैभव गौरव प्रियांशु रश्मि और आयुष साहू। चार सही जवाब पठोइया संगी मन हे पुतका कला कवर्धा ले विनय नयन भाग्यलक्ष्मी और गुनगुन पांडे, डुमर टोला बालोद ले गोपिका विमल मनीष तनिषा और भावेश कराटे, दयहान बांधा बाजार राजनांदगांव ले रानू सरस्वती सृष्टि ज्योति कोमेद हिरेंद्र और रूपल साहू, भीम खोज तरपोंगी ले लक्ष्मी और प्रतिभा गुप्ता, सहसपुर लोहारा कवर्धा ले हेमप्रभा, पुष्पराज, सूरज अउ ट्विंकल राजपूत। पीपरपारा पालचुआ मुंगेली ले उत्तरा, परमेश्वरी, योगिता, नितिन अउ वंशिका दिवाकर। गर्रापार बांधवा बाजार ले राकेश अउ मानवेंद्र साहू। कांकेर संबलपुर ले ओजस्वी, रसिका अउ तेजल यादव। रिंगनी ले सुभी वर्मा, वीरांश वर्मा अउ गौरव बंछोर। डौंडी लोहारा बालोद ले अजय, तुषार, डाली, पूजा, पुष्कर, लेहान, जिज्ञासा अउ विराट तामुरिया मन। बिलईगढ़ ले रोशन कौशल्या, हेमलता, डिम्पल देवांगन। आर्यनगर कोहका भिलाई ले मनीष, आरुषि, ओशिका, आयुष, अंजलि अउ नंदनी जंघेल। बन बंघेरा राजनांदगांव ले नीरज, नीलेश अउ अंजलि साहू। पोटिया कला दुर्ग ले शशांक अउ सीमा साहू। डोंगरगांव राजनांदगांव ले अनिष्का, शिखा, खुशी, कोमल, परी अउ आरती गजभिये मन। ढोंढरी घोठिया ले निखिल, नैतिक, पुष्पांजलि, स्वप्निल, निक्की अउ डिम्पल निषाद। सीता डबरी बुंदेली ले जानवी अउ चंदन जंघेल। कोनो संगी मन के नाव ह शामिल न हो पाइस होही त माफी दुहू अउ सही जवाब भेजइया जम्मो संगवारी मन ला बधाई। एकरे संग संगी मन ह मोर 24 अगस्त के कार्यक्रम बर अउ हमर दीदी मन के कार्यक्रम बर बधाई पाती भेजे रहिस हे, ते मन ला धन्यवाद। एकर छोड़ एक दू झन संगवारी मन ह अपन चिट्ठी ला शामिल नहीं करे के शिकायती पत्र भेजे रहिस, तिकर मन ले हमन ह माफी चाहथन अउ कोशिश करबो कि अगले बार आप मन के पात्र ला पत्र ला जरूर शामिल करे जाही। बहुत झन संगी मन ह हमर कार्यक्रम मन के बधाई पत्र भेजथे, तेकर नाव ला समय अभाव म नहीं ले पावन, तेकर बर घलो माफी चाहबो। फिर अब आघू बढ़थन हमर आज के प्रश्नोत्तरी क्रम तीन सौ संतावन म, जेमे पहला प्रश्न है, चंद्रयान ला चंद्रमा के कोन ध्रुव म स्थापित करे हा, गे हावे। दूसरा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस कब मनाए जाथे। तीसरा प्रश्न है, टमाटर ला छत्तीसगढ़ी बोली म का कहे जाथे। चौथा प्रश्न, छत्तीसगढ़ म हरा सोना के नाव ले काला जाने जाथे। पांचवा और आखिरी प्रश्न है, महानदी के उद्गम कौन जगह ले होए है। त संगी हो, ये रही हमर आज के प्रश्न, त आप मन उत्तर जरूर भेजू और एकरे संग हमर कार्यक्रम ह सिरावत है। त देवव अपन भैया गजानंद साहू ला विदा।
बच्चों जय हिंद।